कौन था वो भंगी समाज का मशहूर गायक जिसने 1937 में डॉक्टर अंबेडकर के साथ अपनी मंडली के साथ गाना प्रस्तुत किया था? महार समुदाय को डॉक्टर अंबेडकर ने क्यों धमकाया था और क्यों कहा था कि भंगी समाज जैसा कहेगा वैसा ही मैं करूंगा? आभासी दुनिया के मेरे दोस्तों, Ratan Lal बोल रहा हूं। काम की बात लाल की क्लास में आपका स्वागत है और पेश है AmbedkarNama का सबसे छोटा एपिसोड, बस दो मिनट का। और सुनिए, दिलचस्प है। 7 नवंबर 1937 को डॉक्टर अंबेडकर रात बजे पुणे के भंगी बस्ती का उन्होंने दौरा किया। उनके साथ कई गणमान्य लोग मौजूद थे। इसके बाद सभा हुई। सभा में महार, मांग, भंगी जनसमुदाय की उपस्थिति काफी संख्या में थी। पहले भंगी समाज के मशहूर गायक कासम यूसुफ ज्ञान ज्योति ने अपने साथियों के साथ मधुर संगीत प्रस्तुत किया। उसके बाद भंगी समाज के युवा कार्यकर्ताओं में विट्ठल दास अली भाई चौहान ने भंगी समाज की आर्थिक स्थिति के बारे में जानकारी दी। फ्लश, फ्लशिंग शौचालयों के कारण पैदा हुई बेकारी के बारे में डॉक्टर अंबेडकर को बताया। उसके बाद भंगी समाज की ओर से डॉक्टर अंबेडकर के स्वागत में पुष्पमालाएं अर्पित की गई। तद उसके बाद हरिजन हित चिंतक मंडल द्वारा चलाए जा रहे लाइब्रेरी पुस्तकालय की ओर से मंडल के संयुक्त सचिव किशन तुकाराम भोसले ने मंडल और पुस्तकालय की जानकारी दी और पुष्पमालाएं पेश कर डॉक्टर अंबेडकर का स्वागत किया। आज नेता लोग पांव धोते हैं, घर में जाकर खाना खाते हैं चुनाव के समय, लेकिन बेरोजगारी क्या है, उनकी सारी नौकरियां खत्म कर दी, ठेके पे काम कर रहे हैं लोग। तो जरा इसीलिए याद करना जरूरी है डॉक्टर अंबेडकर को इस समय। डॉक्टर अंबेडकर का बड़ा संक्षिप्त भाषण है जो कि उस समय के जनता में 20 नवंबर 1937 को प्रकाशित हुआ था और ये जानने के लिए वॉल्यूम 39 पेज नंबर 52 आप देख सकते हैं। डॉक्टर अंबेडकर ने उस सभा में कहा कि मैंने जो भी कमाया है वह केवल महारों के लिए नहीं है।
वह पूरे अस्पृश्य समाज के लिए है। इसलिए जिस तरह से अन्य समाज में हम मिलजुल कर मिलजुल कर बरतते हैं, उसी प्रकार भंगी और मांगों के साथ मिलजुल कर पेश आए, वरना मैं महारों के लिए कुछ भी नहीं करूंगा। साथ ही भंगी समाज जैसा कहेगा वही मैं करूंगा। साथियों, डॉक्टर Ambedkar पर किसी का कॉपीराइट नहीं है। वो सारे वंचित शोषित जो लोग थे उनके लीडर थे और हर समाज में, चूंकि समाज उस समय विखंडित था, आज भी विखंडित है। जब मैं इतिहास दृष्टि से उन बातों को बताता हूं तो लोग समझते हैं कि मैं फूट डाल रहा हूं। नहीं, जब बीमारी के जड़ में आप नहीं जाएंगे, जब उसको समझेंगे नहीं कि इसके रूट्स क्या हैं, तो फिर ऊपरी जो सिम्टम होते हैं उससे किसी बीमारी का, कोरोना का भी इलाज संभव नहीं है। तो ये क्यों बता रहा हूं कि ये समस्या डॉक्टर Ambedkar के जमाने में थी। वो बार बार कह रहे थे एकता स्थापित करने के लिए। मैं भी लगातार पढ़ पढ़ के आपको कह रहा हूं एकता स्थापित कीजिए। तो क्या हमारे कहने से, डॉक्टर Ambedkar के कहने से आप एकता स्थापित करने की ओर हैं? अगर हैं तो बहुत अच्छी बात है, और नहीं है तो अपना आत्मचिंतन करिए, अपने आप को समझिए, आपके दो, दोस्त कौन है, आपके साथ खाना कौन खाते हैं, कहाँ उठना बैठना होता है। जरा ये भी आत्ममंथन करने के लिए भी AmbedkarNama <laughs> का प्रसारण हो रहा है। सो देखिए और दिखाइए। शुक्रिया। Keep watching and sharing AmbedkarNama, क्योंकि आप जानते हैं कि AmbedkarNama कपोल कल्पनाओं कथा पे आधारित नहीं है। सरकार जो किताब छापती है उसी किताब को पढ़कर और आज के संदर्भ में उसको कॉन्टेक्चुअलाइज करके समझाने की कोशिश करता हूं। Keep watching and sharing AmbedkarNama. ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए, घर घर पहुंचाइए। शुक्रिया। जय भीम। अगले एपिसोड में फिर मुलाकात।